Who is the best teacher in your life? आपकी जिंदगी में सबसे बेस्ट टीचर कौन होगा, बताइए कौन होगा? क्या समझते हो आपकी जिंदगी में सबसे बेस्ट टीचर कौन होगा? क्या जो आपको पढ़ा रहा है वो आपके लिए बेस्ट टीचर है? जिसने आपको कुछ वैल्यू सिखाई है वो आपके लिए बेस्ट टीचर है? देखो वो तो है ही टीचर, आपको हमेशा अपने टीचर की रिस्पेक्ट करनी है, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी मैं ये मानता हूं कि जिंदगी में सबसे बेस्ट टीचर रहेगा आपका फेलियर। जब इंसान फेल होता है ना, किसी भी मोमेंट पे अगर फेल हो रहा हो, चाहे अपने एकेडमिक्स में कभी फेल हो गया हो, चाहे अपने करियर में कभी फेल हो गया हो, तो failure teaches you the, makes you the best person in your life. तो मेरा तो ये मानना है इंसान को एक बार फेल होना बहुत जरूरी है। सर कैसी बात कर रहे हो, फेलियर की बात कर रहे हो? बिल्कुल, इंसान को जिंदगी में एक बार फेल होना बहुत जरूरी है। Failure is the part of the life. Failure हर समय आएगा। नाउ द क्वेश्चन इज कि आप उससे क्या सीख के आगे बढ़ते हो, ये आपको देखना है, ठीक है। फेलियर होता है, डिसरिस्पेक्ट कई बार होता है ना कि भाई आपको डिसरिस्पेक्टफुल फील हो रहा है, तो वो डिसरिस्पेक्ट अगर आपकी हो रही है, ह्यूमिलिएशन आपका हो रहा है कहीं किसी भी लेवल पे, ठीक है, कोई, अ, डिस्करेजमेंट आपकी हो रही है किसी भी लेवल पे, मतलब कहीं भी अगर आप अपने आप को डाउन फील कर रहे हो ना, that is the best teacher in your life. Being, मैं एक टीचर हूं, मैं एकेडमिक्स पढ़ाता हूं बच्चों को, ठीक है, मैं तो एक टीचर हुई हूं, लेकिन मैं ये मानता हूं कि भाई जिंदगी में सबसे बढ़िया टीचर क्या होना होगा, फेलियर, ठीक है। तो हमेशा वो मोमेंट याद करो, आज अगर आप सक्सेसफुल हो, अगर कोई भी वीडियो देख रहा हो और जिसको लगता हो कि वो बहुत सक्सेसफुल हो, बहुत सक्सेसफुल हो चुका है, तो वो वो मोमेंट याद रखे, वो मोमेंट को याद करे आज कि वो जब फेल हुआ था, और ये देखे कि भाई कैसे उसने उस चीज से सीखा, ठीक है। फेलियर बहुत कुछ सिखा देता है, ठीक है। तो अगर जिंदगी में कभी आपके सामने फेलियर आएगा तो आपको उससे परेशान नहीं होना, हताश नहीं होना, दुखी नहीं होना, उसको एक्सेप्ट करना है और एक्सेप्ट करके उससे कुछ सीख कर आपको आगे बढ़ना है। तो इसी के साथ happy teachers day to all my dear teachers, जितने भी मेरे प्यार भरे टीचर्स हैं, बहुत मेहनत करते हैं सर सारे टीचर्स आपको पढ़ाने के लिए, दिन रात एक कर देते हैं। तो सबको टीचर्स डे की ढेर सारी शुभकामनाएं। प्लस जो आप सब स्टूडेंट्स बैठे हो, आपने आज का दिन बहुत स्पेशल बनाया, ठीक है, तो आप सबके लिए दिल से थैंक्स है कि आपने टीचर्स डे पे हम लोगों को इतना स्पेशल फील कराया। बहुत सारे बच्चे बोलते थे कि सर आप सबसे ग्रेट हो। देखो कोई भी इंसान ग्रेट नहीं होता, मैं कोई ग्रेट नहीं हूँ, ठीक है, बहुत कमियां हैं हमारे अंदर, ठीक है, तो कोई ग्रेट नहीं होता। किसी को इतनी उपाधि, इतने लेवल पर मत उछा दो, इतने लेवल पर मत चढ़ा दो कि वो इंसान ईगो में आ जाए, एरोगेंट में आ जाए। मैं कई बार देखता हूँ, जैसे बीइंग अ स्टूडेंट्स आप लोग भी क्या करते हो ना, कोई एक पर्टिकुलर टीचर होगा उसको इतना ऊपर उठा दोगे कि उसके अंदर ईगो आ जाएगी, एरोगेंस आ जाएगी, फिर वो किसी को इंसान को इंसान नहीं समझता, फिर वो नीचे और जल्दी इंसान नीचे फिर गिरता है। तो किसी को ना इतना ऊपर मत उठा दो, रिस्पेक्ट करना एक अलग चीज है और किसी को ऊपर हवा में उठा देना एक अलग चीज है, ठीक है। हमेशा, और जो उठ रहा है हवा में उसको भी मैं ये बोलूंगा, हमेशा डाउन टू अर्थ रहो। जितना सिंपल रहोगे, जितना डाउन टू अर्थ रहोगे, उतना ही अच्छा रहेगा, उतना ही खुश रहोगे। एट द एंड हमें खुश रहना है सर, कैसे भी करके हमें खुश रहना है, ठीक है। तो खुश रहने का सबसे बढ़िया तरीका है डाउन टू अर्थ रहो, सिंपल जिंदगी जियो, खुश रहोगे, हमेशा खुश रहोगे, ठीक है जी। All the best.